आपके अपने चनल जोतिश्यन वास्तों में कैसे हैं आप सबी आज हमें आपर बात करने वाले हैं 8 जुलाई 2023 के बारे में 8 जुलाई 2023 का ये दिन आप सभी के लिए कैसा जाने वाला है कौन-कौन सी वैदिक रेमेडीज आप सभी के लिए बहुत ज़्याद आची रहेंगी क्या रहेगा आज का एंजल नंबर और आज का ओफरमेशन कौन सा है आज का वास्तू का उपाए सारी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में अन तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज आपसे मिस ना हो सबसे पहले हम बात कर लेती हैं हाँ पर कि आज के दिन में आप सभी का किस तरह से रहेगा स्ट्रक्चर और कौन-कौन सी चीजें आप सभी के लिए रहेंगी फाइद मन देखे दिन बहुत ही जादा अच्छा दिखाई दीता है पर इस दिन में थोड़ा सा संभल कर चलने की जरुद जादा है किसी भी तरह की जल्दवाजी आपको नुकसान दे सकती है आज के दिन में दो-तीन चीज़ें बिल्कुल दिमाग में रखिएगा पहली चीज आप सभी के confidence को lose नहीं करना है अपने आपको बिल्कुल relax रखना है और कोशिश करिए कि positive चीज़ों की तरफ अपने आपको involve रखे ना कि किसी अननेसर की बातों में उलच के अपने आपको परिशान करे नहीं तो वहाँ पर आपको परिशानिया थोड़ी सी बढ़ते हुए निज़र आईगी इसी के साथ-साथ यहाँ पर देखा जाए तो आज के इस दिन में आप सभी को थोड़ा सा balance करके चलने की जरूरत है गाड़ी चलाते से मैं थोड़ा सा साफधानी रखनी है और travel करते से मैं भी थोड़ा सा ध्यान रखका चलने की जरूरत है आज के दिन में आप सभी financially बहुत ज़ादा stable रहेंगे financially अपने काम को बहुत अच्छे से करने की कोशिश करेंगे और किसी भी तरह की financial problem अगर life में चल रहे है तो उसके solutions भी आपको मिलते हुए नजर आएंगे बढ़ इसी के साथ साथ आज के दिन में पैसो के लेन दिन में थोड़ी सी साफधानी आपको जरूर रखनी है बहुत ज़ादा किसी को जरूरत है तो ही मदद करिए otherwise आप आज थोड़ा सा avoid करें तो ज़ादा अच्छा रहेगा इसके साथ साथ यहां पर देखा जाए relationship के लिए समय काफी ज़ादा अच्छा दिखाई दीता है relationship में आप सभी को पाइदा मिलता हुआ दिखाई दीता है बट आप सभी को आज के दिन में छोटी छोटी चीजों को avoid करके relationship में छोटी मोटी खटपट से पूरी तर से बचना चाहिए ताकि आप सभी को किसी भी तरह का नुकसान नहीं होगा आज का दिन property के लिए बहुत ज़दा अच्छा नहीं है इस बात का ध्यान रखेगा तो इसी लिए कोशिश कर दिया कि कोई भी नई property की deal आज के दिन में ना करें थोड़ा सा avoid करें उसे तो ज़दा अच्छा रहेगा सेहत में बहुत ज़दा ध्यान देकर चलने की जरुरत है सेहत थोड़ी सी खराव हो सकती है सेहत को लेकर के थोड़ी सी परेशानिया देखने को मिल सकती है खाने पिने में मन न लगे और आप सभी किसी ने किसी वज़े से थोड़ा सा परेशान रहे है हड्यों का दर्द हो सकता है, joint pain हो सकता है या फिर कोई बिमारी जिसकी वज़े से आपको परेशानी हो तो वो बिल्कुल possible दिखाई दीता है इसी वज़े से आप सभी को थोड़ा सा अपने आपको relax रखकर चलने की ज़ादा ज़रूत है अब क्यूंकि दिन में काफी सारी चीज़े हो रही है कुछ चीज़ें अच्छी भी हैं कुछ चीज़ें खराब भी हैं तो इस दिन को और ज़ादा अच्छा बनाने के लिए कौन-कौन से उपाय आप सभी को करने है जो आप सभी के लिए बहुत ज़दा अच्छे रहेंगे ये आप नोट कर लीजगा प्लीज आज सुबह सुबह जिस पानी से आप सनान करते हैं उस पानी में हलका सा डियो, पर्फ्यूम, स्प्रे, खुश्बू कुछ भी मिला करके सनान कर लीजेगा इससे आप सभी को थोड़े से अच्छ रेजल्ट मिलते होगे नजर आएंगे तो ओम नमर्शिवाय का जाब कर लीजेगा, ये आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छ रहेगा आज के दिन में अगर आपकी जिंदगी में कोई अर्चन हैं, कोई रुकावट हैं, कोई अजीब सा भय है या कोई अंजान व्यक्ति से आप बहुत सदा परेशान हैं, या फिर किसी भी तरह की आपको लगता है कि आपके उपर कोई नजर है, कोई बाधा है तो आज के दिन में आप क्या करिएगा, आप काले मूंग या फिर काले मूंग की डाल, दोनों में से कोई भी एक चीज जो आपके गर पर अविलेबल हो, वो और गुड आप डोनेट कर दीजिगा किसी भी मजदूर को, किसी सफाई करमचारी को, या फिर किसी मंदिर के पु नजर आएंगे, आज कोशिश करिएगा कि रात के समय में डॉक्स को अगर कुछ खिला दें, तो उससे भी आप सभी के कामों में जो आ रही बादा हैं, वो दूर होंगी और आप सभी काफ़ी हद तक बैलन्स करते होगे, नजर आएंगे, तो ओवरल देखा जाए, तो दिन चामल के दाने जरूर से डाल दीजिएगा, और पीपल की पीड़े पर जल चढ़ा करके, अपने जीवन की शान्ती और संपनता के लिए कामना करीगा, इससे आप सभी को बहुत अच्छे परिणाम देखने को मिल जाएंगे, आज के दिन में जो एंजल नमबर आपको इस्त अगर कभी मन में भाई भी लग जाए, तो इस नमबर को आप रिकॉल कर लिजिएगा, इससे आपको काफी ज़्यादा च्रिजर्ट मिलेंगे, आज के दिन में जो आफ़र्मेशन है, ये भी आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि आज का आफ़र्मेशन ज यहां पर बता देता हूं, मैं वास्तु का नया बैच में शुरू कर रहा हूं, अब तक मैंने अस्ट्रोलोजी के बैचेस काफी लिए हैं, और काफी लोगों की डिमांड आ रही थी कि सर एक वास्तु का बैच भी ले लीजिए, और वैदिक शास्त्रों के हिसाब से वास्त करते हैं, तो मुझे जल्दी से वास्त पर मैसेज कर दीजेगा, आगे की सारी जानकरी आपको वास्त पर मिल जाएगी, आज के दिन में कौन सा गोल्डन विश्ट टाइम रहेगा, जो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, ये भी आप नोट कर दीजेगा, प्लीज, पोड़ा सा अवाइड करके चलिएगा, इस समय में कोई भी काम ना करें, इस बात का विश्ट द्यान रखेगा, ताकि आप सभी को किसी भी तरह की कोई दिकत कोई परिशानी ना हो, अब बात कर लेते हैं यहाँ पर आज के दिन में कौन सी राशी, नंबर और और नंबर 9 के लिए बहुत ही ज़्याद अच्छा समय है, अल्फाबेट्स में देखा जाए, तो अल्फाबेट्स में F, I, K, L, M, N, R, U, P, और Z, आप सभी को बहुत अच्छे फायते देखने को मिल जाएंगे, आज के दिन में अगर आपका जन्म दिन है, आपके अनिवर रहेंगी, आने वाले साल में आप सभी को बहुत सारी चुनोतियों का सामना करना पड़ेगा, उसके बाद ही आपको सक्सेस मिलते हुए नजर आएगी, सरकारी एक्जाम की तहरी कर रहे हैं, तो बहुत चाला चांसे ही कि आपको वापस से एक्जाम देना पड़े, या फिर किसी भी तरह की जॉब चेंज करने की कोशिश कर रहें, अभी ना करें, जैसा समय चल रहा है, उसे ऐसे ही चलने दीजे, तो वो जादा अच्छा रहेगा, उमीद करता हूँ आप सभी को कोई जादा परिशानी नहीं होगी, अब आप कर लेते हैं आपर आज के गर के वास् को पाए के लिए, क्या है आज के गर का वास्तु जो आप के रहेगा बेहत खास, दिखेंगे आज के दिन में सबसे पहली जीस, आप सभी को नौर्थ डिरेक्शन को पूरी तरह से बैलेंस्ट रखना है, इस बात का विशेश ध्यान रखिएगा, कोशिश करिएगा कि नौर वहाँ पर आप कोई भी भारी आइटम रख सकते हैं, वहाँ पर थोड़ा अंधिरा भी रखें, तो कोई दिक्कत, कोई परिशानी नहीं होगी, आज के दिन में सपेशली, अगर आपके गर के वेस्ट डिरेक्शन में टॉयलेट है, तो उसे बिलकुल क्लीन रखिएगा, त अपने बारे में कुछ समयना चाहते हैं, आप मुझे संभर कर सकते हैं, मैं पूरी-पूरी कोशिश करूँगा, आप सभी की हर संभव मद दन्यापर कर सकूँ, धन्यवाद